Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of news simplified. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे New India Literacy Programme के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं कि आखिर न्यूज़ में क्यों है। देखिए, रिसेंटली ministry of education ने New India Literacy Programme को लॉन्च कर दिया है फॉर द ईयर 2022 टू 2027। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि New India Literacy Programme क्या है, इसके बेनिफिशियरी कौन होंगे, इसके की फाइंडिंग्स क्या-क्या हैं, उसे एक एक करके आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा हम New India Literacy Programme के विषय में समझते हैं। देखिए, कुछ दिनों पहले हमने देखा था कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी, जिसमें कहा गया था गवर्नमेंट के द्वारा कि Education For All उनका टारगेट है, मीन्स सारे लोगों को एजुकेट करना, चाहे वो किसी भी एज ग्रुप के हों। तो उसी प्रोग्राम से अलाइन करते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने New India Literacy Programme को लॉन्च किया है, जिसमें गवर्नमेंट का टारगेट ही है कि सभी को एजुकेट करना। अभी तक क्या हम सुनते आ रहे थे, Adult Education की बात करते थे, मीन्स एडल्ट वो लोग जो 18 प्लस लोग हैं उनके एजुकेशन की बात होती थी, तो कुछ एज ग्रुप इसमें बच जाता था। तो New India Literacy Programme में 15 प्लस लोगों को भी ऐड किया जाएगा, मीन्स 15 से लेकर अबव जो भी पर्सन होंगे उन्हें लिटरेट किया जाएगा जो अभी तक नहीं है। तो जरा हम, हम इसके ऑब्जेक्टिव के विषय में समझते हैं। देखिए, देखिए ऑब्जेक्टिव की बात करें तो जितने भी 15 प्लस लोग हैं उन्हें फंडामेंटल लिटरेसी देना, न्यूमरेसी देना और साथ ही साथ लाइफ की जो क्रिटिकल स्किल्स हैं उन्हें भी सिखाना ज़रूरी है, ताकि वो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जो भी एक सिटीजन के लिए मैंडेटरी होता है नॉलेज, वो सारी नॉलेज उनके पास हो। करंट में आप क्या देखते हैं कि लोगों को क्या होता है, फिशिंग के शिकार हो जाते हैं, फ्रॉड हो जाता है उनके साथ, बैंक फ्रॉड हो जाता है, कॉल करके कोई उन्हें बेवकूफ़ बना देता है। तो इन सब पीछे कारण क्या है, लोगों का फिनेंशियल लिटरेसी ना हो पाना, साथ ही साथ उनकी डिजिटल लिटरेसी ना हो पाना। तो ये फिनेंशियल लिटरेसी है, डिजिटल लिटरेसी है या कमर्शियल स्किल वगैरह है, इन सारी चीज़ों को भी इसमें प्रदान किया जाएगा, ऐड किया जाएगा। मीन्स वो सारे लोग जो लोग पूरी तरह से लिटरेट नहीं भी हैं उन्हें ये भी सिखाया जाएगा ताकि वो इस तरह की चीज़ों में ना आ पाएँ। जरा एक एक करके जरा डिटेल में समझते हैं। और हम देखिए आखिर ये होगा कैसे। ये पूरा का पूरा प्रोग्राम 2022 से लेकर 2027 के बीच में ऑनलाइन मोड में होगा। मीन्स ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से गवर्नमेंट उन सारे लोगों को लिटरेट करने की कोशिश करेगी, चाहे वो अर्बन एरिया में हो, चाहे रूरल एरिया में हो, चाहे स्टेट में हो, चाहे यूटीज में हो, ये मैटर नहीं करता है। सारे इंडिया में जहाँ पे भी लोग होंगे उन्हें बेनिफिशरी जितने भी इस तरह के होंगे जो लिटरेट नहीं होंगे उन्हें लिटरेट करने की कोशिश की जाएगी। और कैसे होगा, जैसा कि एज ग्रुप कौन कवर किया जाएगा तो हमने बात कर ली 15 प्लस एज के लोगों में। देखिए इसमें भी टारगेट किया जाएगा अलग अलग डिवाइड करके, ऐसा नहीं कि बहुत सारे लोग होंगे 15 प्लस एज में, तो समझिए अभी भी इंडिया में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो लिटरेट नहीं होंगे। तो इनमें दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाएगा। एक वो लोग होंगे जो 15 से लेकर 35 एज ग्रुप के बीच में होंगे और दूसरा 35 प्लस जो लोग होंगे उन्हें एक एक करके ऐड किया जाएगा, टारगेट किया जाएगा। तो पहले जो गवर्नमेंट का प्लान है उसमें टारगेट ये कर रही है गवर्नमेंट कि 5 करोड़ लोगों को नेक्स्ट 5 ईयर में पर ईयर 1 करोड़ लोगों को लिटरेट किया जाए, फॉर यूज करके किसे, online training learning and assessment programme system जो है उसे यूज करके लिटरेट किया जाएगा। और इसके लिए बात आती है अब कि फंडिंग कैसे होगी, पैसा कहाँ से आएगा। उसके बाद हम समझेंगे कि इसे इम्प्लीमेंट कैसे किया जाएगा। देखिए फंडिंग की अगर हम बात करें तो New India Literacy Programme एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ना कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम। समझिए सेंट्रल सेक्टर स्कीम वो स्कीम होते हैं जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हंड्रेड परसेंट पैसे देती है, बट जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होते हैं उसमें सेंटर का कुछ पार्ट होता है, फिर स्टेट का कुछ पार्ट होता है। तो इस पूरे के पूरे एन आई एल पी पे खर्च होने वाला है one thousand thirty seven crore rupees, जिसमें से सेंटर देगी सेवन हंड्रेड करोड़ रुपीज़ और स्टेट का जो हिस्सेदारी होगी ये होगी हमारी थ्री थर्टी सेवन करोड़ रुपीज़। तो इन सारे पैसों को मिलाकर नेक्स्ट फाइव ईयर में उन सारे लोगों को लिटरेट करने की कोशिश की जाएगी। और आगे जरा हम समझते हैं अब कि ये इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा। देखिए इम्प्लीमेंटेशन की बात करें तो ये सारा का सारा प्रोग्राम इम्प्लीमेंट किया जाएगा स्कूल के माध्यम से। जितने भी इंडिया में स्कूल हैं वहाँ के जितने भी टीचर हैं, अप्रॉक्स समझिए ट्वेंटी लाख प्लस टीचर इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और साथ ही साथ वॉलेंट्री लेवल पे कोई भी पर्सन जाके इन्हें टीच कर सकता है, एजुकेशन दे सकता है। अगर आप भी चाहें तो आप भी जाकर विद्यांजलि पोर्टल लॉन्च किया गया है गवर्नमेंट द्वारा, उस पर रजिस्टर करके आप भी इन लोगों को वॉलेंटरली एजुकेशन दे सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, सिखा सकते हैं चीज़ों को। अब बात आती है कि कैसे होगा। तो देखिए इन सारे लोगों को पहले सर्वे किया जाएगा, बाद में उन्हें स्कूल लेवल पर ऐड करके उन्हें सारी चीज़ों को सिखाया जाएगा। और ऐसा नहीं कि सिर्फ पढ़ाया ही जाएगा, इनका असेसमेंट भी होगा। जैसे इस क्लास में टीचर टेस्ट लेते हैं ना, सेम वैसे ही टेस्ट लिया जाएगा। ये होगा परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स के माध्यम से। और इसमें सारे एज ग्रुप के अलग अलग लोगों को अलग अलग तरीके से ट्रीट किया जाएगा। मैं ऐसा नहीं मान लीजिए कि कोई फीमेल है उसको अलग तरीके से सिखाया जाएगा, मेल को अलग तरीके से, एज ग्रुप में मान लीजिए फिफ्टी प्लस लोग हैं उन्हें अलग तरीके से सिखाया जाएगा। मीन्स सबको अलग अलग तरीके से डिसाइड करके कि किसे कितने आसानी से क्या सिखाया जा सकता है। हो सकता है बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, मान लीजिए कि सेवनटीन ईयर एज के लोग हैं उनकी अलग लेवल होगी, या जो सेवेंटी के हैं उनके अलग लेवल होगी, फीमेल का अलग होगा, मेल का अलग होगा। तो इन सारे लोगों को अलग अलग कैटेगराइज करके सबको अलग अलग तरीके से ट्रीट करके उन्हें लिटरेट करने की कोशिश की जाएगी। अब जरा हम बात समझते हैं कि कैसे इंप्लीमेंट होगा। देखिए इसमें जितनी कंपनियां हैं वो भी अगर चाहें तो सी एस आर के माध्यम से, जो सी एस आर ऑलरेडी हम आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं, वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है पोर्टल पे, आप जाकर देख सकते हैं सी एस आर क्या है। तो सी एस आर के माध्यम से भी जो भी कंपनियां हैं पार्टिसिपेट करके वॉलंटरी अपना इम्प्लीमेंटेशन में सहयोग कर सकती हैं, अपने पैसे लगा सकती हैं या जैसे भी रिसोर्सेज वगैरह देकर उसमें हेल्प कर सकती हैं। अब इसमें टारगेट किसे किया जाएगा खास करके, देखिए प्रायोरिटी उन लोगों को दी जाएगी, खास करके गर्ल्स को, वुमेंस को, जो S T S T minority belong कर रहे हैं, उन सारे लोगों को स्पेशली प्रायोरिटी दी जाएगी। कारण आप समझ सकते हैं, पहले से हम देखते आ रहे हैं क्या है कि फीमेल की जो एजुकेशन लेवल है वो ऑलरेडी कम है, तो उन्हें और ज़्यादा प्रमोट किया जाएगा ताकि और ज़्यादा आगे बढ़ चढ़ कर अपनी हिस्सेदारी कर सकें।
अब बात करते हैं कि 2022 में ये प्रोग्राम क्यों लाया गया। देखिए, याद कीजिए जब 2011 में सेंसस हुआ था तो उसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक डाटा जारी किया था जिसमें कहा था गवर्नमेंट ने कि अप्रॉक्स समझिए 26 करोड़ पीपल इंडिया में अभी भी नॉन लिटरेट मीन्स लिटरेट नहीं है। तो हो सकता है 10 साल हो गए, थोड़ा डेटा कम हुआ है, बट 2017-18 की डेटा अभी भी माने तो गवर्नमेंट का इंडिया का कहना है कि अप्रॉक्स समझिए 18 करोड़ पीपल अभी भी एडल्ट ऐसे हैं जो कि लिटरेट नहीं हैं। तो इन सारे लोगों को टारगेट किया जाएगा इस प्रोग्राम के माध्यम से। आने वाले नेक्स्ट 5 ईयर में कोशिश की जाएगी कि पहले 15 थ्रू 35, फिर 35 प्लस लोगों को एक एक करके डिजिटली लिटरेट किया जाए, फिनेंशियल लिटरेट किया जाए या कमर्शियल स्किल जो भी सिखाया जाए ताकि वो अपनी रोज जो दिनचर्या होती है उसे अच्छे से यूज कर सके, ना ही किसी फ्रॉड में ना फंसे। तो गवर्नमेंट का टारगेट है कि नेक्स्ट 5 ईयर में इस तरह की चीज़ों को अपने 5 करोड़ टारगेट को अचीव करें और साथ ही साथ लोगों को new india का जो कॉन्सेप्ट चल रहा है कि Education For All, सभी को स्किल दें, सभी को लिटरेसी दें। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack ias with our current affairs classes.